पटना में सीएम नीतीश ने हाई लेवल मीटिंग में लिया अहम फैसला। संक्रमण के मद्देनजर एक सप्ताह के लिए बढ़ाया गया लॉकडाउन। बिहार में 1 जून तक लागू रहेगा कोरोना कर्फ्यू। सीएम के गृह जिले में चल रहे बदहाल स्वास्थ्य उपकेंद्र, कड़े दिशा निर्देश के बाद जर्जर अवस्था में चल रहा अस्पताल, कूड़े के ढेर के बीच किया जा रहा मरीजों का इलाज। राज्य झारखंड के सामने वैक्सीन की किल्लत, 18+ के लिए 2 से 3 दिनों का बचा है स्टॉक। सीएम बोले जरूरत 4 करोड़ की थी और मिली केवल 40 लाख वैक्सीन। वहीं झारखंड में कोरोना वायरस से 33 संक्रमितों की मौत, बीते 24 घंटे में सामने आए 1345 नए मामले। राज्य में कोरोना से मरने वालों की संख्या हुई 4871। नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं VIP News. अब सीधे रुख करते हैं खबरों की ओर। सीएम नीतीश कुमार के बिहार में प्रतिदिन होने वाले कोरोना टेस्ट की संख्या 1.5 लाख से ऊपर ले जाने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि फिलहाल प्रतिदिन औसतन लगभग 1,27,000 जांच की जा रही है। मार्च महीने में 10 लाख की आबादी पर देश में प्रतिदिन जितनी औसतन जांच हो रही थी उसकी तुलना में बिहार में 14,000 जांच ज्यादा हो रही थी। सीएम ने ये बातें क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में कही है। इसी बैठक में बिहार में लॉकडाउन को बढ़ाकर 1 जून तक करने का भी निर्णय लिया गया है। इससे पहले 2 दिनों तक सीएम सभी जिलों के डीएम से फीडबैक लेते रहे थे। सभी ने कहा था कि लॉकडाउन के कारण कोरोना संक्रमण की दर में गिरावट आई है। इस दौरान उन्होंने सभी डीएम को निर्देश दिया कि ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना संक्रमण को लेकर विशेष सतर्कता बरतें। तो बिहार में हर दिन 1.5 लाख कोरोना टेस्ट का निर्देश दिया गया है। प्रदेश में कोरोना बढ़ाने होंगे कोरोना टेस्ट, सीएम ने ये कहा है। तो सीएम नीतीश कुमार ने बिहार में प्रतिदिन होने वाले कोरोना टेस्ट की संख्या 1.5 लाख से ऊपर ले जाने का निर्देश दिया है और उन्होंने कहा है कि फिलहाल प्रतिदिन औसतन लगभग 1,27,000 जांच की जा रही है। मार्च महीने में 10 लाख की आबादी पर देश में प्रतिदिन जितनी औसतन जांच हो रही थी उसकी तुलना में बिहार में 14,000 जांच ज्यादा हो रही थी। सीएम ने ये बातें क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में कही है। इसी बैठक में बिहार में लॉकडाउन को बढ़ाकर 1 जून तक करने का भी निर्णय लिया गया है। इससे पहले 2 दिनों तक सीएम सभी जिलों के डीएम से फीडबैक लेते रहे थे और सभी ने कहा था कि लॉकडाउन के कारण कोरोना संक्रमण की दर में गिरावट आई है और इस दौरान उन्होंने सभी डीएम को निर्देश दिया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना संक्रमण को लेकर विशेष सतर्कता बरतें।
और इसी खबर पर हमारे वरिष्ठ संवाददाता शशांक दुबे हमारे साथ फोन लाइन पे मौजूद हैं। शशांक जी, बिहार में हर दिन 1.5 लाख कोरोना टेस्ट का निर्देश दिया गया है, तो इसको कैसे पूरा किया जाएगा?
देखिए नियाज, बिहार में पिछले एक महीने से करीब 1 लाख के करीब 1,05,000, 10,000 कभी कम भी टेस्ट, कोरोना के टेस्ट किए जा रहे थे, जिसमें एंटीजन टेस्ट और RT-PCR दोनों टेस्ट शामिल हैं।
जी
लेकिन अब इस बार अभी ये लगभग कल तक के आंकड़े की अगर बात की जाए तो कोरोना के मामले तेजी से बिहार में घट रहे हैं। लेकिन फिर भी कल नीतीश कुमार ने एक हाई लेवल समीक्षा बैठक की और उसके बाद जो क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप है उन्होंने एक सप्ताह के लिए बिहार में लॉकडाउन को और बढ़ा दिया है। यानी बिहार सरकार पूरी तरह से कोशिश कर रही है कि कहीं से भी कोई कसर न छोड़ी जाए और जो कोरोना के मामले हैं उनको तेजी से निपटारा किया जाए। नीतीश कुमार ने जो कल बैठक की नियाज, उसमें महत्वपूर्ण उन्होंने बातें कही हैं कि जो कोरोना से लड़ने के लिए जो अलग अलग उपाय हैं, जैसे ट्रेसिंग है, ट्रैकिंग है, उसके बाद ट्रीटमेंट है, इन तमाम चीजों को पूरी तरह से लागू रखा जाए। और जो रूरल सेक्टर्स हैं, क्योंकि अब अर्बन एरियाज में तमाम लोग या तो उनकी जांच हो चुकी है या तो फिर वो उनमें सुधार हो गया है या तमाम तरह की चीजें हैं, लेकिन जो ग्रामीण इलाके हैं वहां पर अब खतरा है, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग ग्रामीण इलाकों में रहते हैं और वहां पर कोरोना अगर पैर पसारता है तो कहीं ना कहीं समस्या आ सकती है।
जी
तो नीतीश कुमार ने ये कहा है कि पूरे 1.5 लाख के करीब जांच किया जाए, यानी बड़ी संख्या में जांच की जाए और जांच के आधार पर जो मामले सामने आए उनके लिए व्यवस्थाएं की जाए। वहीं दूसरी ओर जो लॉकडाउन लगाया गया एक सप्ताह का और बढ़ाया गया है, इसमें उन्होंने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को डिस्ट्रिक्ट ऑर्डर दिए हैं और काफी कड़े ऑर्डर दिए हैं कि आप इस लॉकडाउन के जो प्रावधान हैं उनको कड़ाई से पालन कराएं, क्योंकि आमतौर पर देखा जा रहा है कि कहीं कहीं पर इस पर कुछ ढील नजर आ रही है।
जी
तो जो एक सप्ताह का अब लॉकडाउन होगा काफी स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। उसके अलावा जो जांच है उसका दायरा बढ़ाना है, ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर जांच करना है। और तीसरा महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही, हालांकि वैक्सीन की कुछ कमी है, वैक्सीन जितनी जरूरत है उतनी राज्यों को नहीं मिल पा रही है, चाहे वो बिहार हो या देश के अन्य राज्य भी हो, लेकिन वैक्सीनेशन पर उन्होंने जोर दिया है कि जो लोग इस श्रेणी में आते हैं जिनको वैक्सीनेशन किया जाना है वो तेजी से वैक्सीनेशन भी ग्रामीण इलाकों में किया जाए, और जिससे केसेज भी रुकेंगे और जांच होने से पता चल जाएगा कि किन इलाकों में मामले ज्यादा है, तो वहां पर प्रशासन अपने ढंग से निर्णय ले सकता है, नीति बना सकता है। तो नीतीश कुमार ने तमाम कवायदें की हैं और बिहार में हालांकि कल का जो आंकड़ा है 2.22% ही दर है जो जांच में आया है जिसमें संक्रमित पाए गए हैं लोग। तो बिहार में तेजी से एक्टिव मरीजों की संख्या घट रही है, ये एक अच्छी बात है, लेकिन सरकार की कोशिश है इसको पूरी तरह से लगाम लगाया जाए और आगे ये ना फैले, इसकी व्यवस्था सुनिश्चित की जाए।
जी जी शशांक जी, जिस तरीके से टेस्ट की संख्या बढ़ाए जाने का निर्देश दिया गया है सीएम की तरफ से और दूसरी तरफ 1 जून तक लॉकडाउन भी बढ़ा दिया गया है, तो क्या 1 जून के बाद लॉकडाउन ख़त्म किया जा सकता है या फिर आगे और भी डेट बढ़ सकती है या फिर किसी तरह की रियायत दी जा सकती है?
देखिए, सरकार का जो अभी तक का निर्णय है और जिस तरह से कोरोना के मामले सरकारी आंकड़ों में गिर रहे हैं, देखिए निहायत महत्वपूर्ण विषय है कि सरकार को पता होता है कि वास्तविक स्थिति क्या है, ग्राउंड रियलिटी क्या है। आप जो सैंपल टेस्ट करते हैं उन्हीं के आधार पर ही आप बता पाते हैं कि संक्रमण की दर क्या है।
जी
लेकिन जब जांच ही कम हो रही है या जांच का दायरा सीमित है, अभी तक अधिकांश जांच का जो दायरा है वो शहरी अर्बन इलाके में है। ऐसे में अर्बन इलाके में जो अगर गिर भी रहा है तो भी रूरल एरिया का एक बड़ा सेक्टर यानी रीच जो है, जांच ज्यादा हो और उसकी रीच ज्यादा हो, ये बहुत महत्वपूर्ण है। यानी 1.5 लाख के करीब अगर जांच हो तो वो गांव बिहार के सुदूरवर्ती जिलों में भी हो और सुदूरवर्ती गांवों में भी हो, यानी पंचायत के निचले पायदान तक जांच हो, हर आदमी को जांच मिले, डोर टू डोर कैंपेन करके जांच की जाए, अगर सस्पेक्ट मिलता है तो उस इलाके में ड्राइव चलाकर जांच की जाए, क्योंकि कागजी आंकड़ों से कोरोना नहीं रुकेगा। सबसे महत्वपूर्ण विषय है कि आप जांच ज्यादा करेंगे और जांच का दायरा बढ़ाएंगे तभी पता चल पाएगा कि वास्तविक संक्रमण की दर क्या है।
जी
तो ऐसे में अभी तक के आंकड़े काफी उत्साह बढ़ाने वाले हैं, लेकिन अगर जांच का बढ़ाया जाएगा और जांच का दायरा बढ़ाया जाएगा, ग्रामीण क्षेत्रों में जांच की जाएगी, सुदूरवर्ती इलाकों में जांच की जाएगी जहां पर एक्सेस नहीं है, हेल्थ वर्कर्स की ज्यादा एक्सेस नहीं है, तो वहां पर मोबाइल वैन के जरिए जांच कराई जाएगी।
जी
तो इससे जब जो आंकड़े आएंगे वो हकीकत सही आंकड़े होंगे और उस सही आंकड़ों के आधार पर सरकार सही निर्णय लेगी। जहां तक लॉकडाउन बढ़ाने की बात है, देखिए 1 जून तक अभी तक सरकार ने अभी तक के आंकड़ों के आधार पर निर्णय लिया है, लेकिन इन 6-7 दिनों में जो नए आंकड़े आएंगे, जब जांच का दायरा बढ़ेगा और जांच का संख्या बढ़ेगी, उसके आधार पर क्या
जी जी बिल्कुल शशांक जी, जी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। वहीं झारखंड में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के संक्रमण से 33 और लोगों की मौत हो गई है और कोविड-19 के 1394 नए मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक राज्य में कोरोना से मरने वालों की संख्या 4871 पहुंच गई है, जबकि कुल मामले 33,01,811 हो गए हैं। वहीं झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने सोमवार को अपने मंत्रियों के साथ मंत्रणा की। उन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए सभी मंत्रियों की राय ली। इस दौरान सीएम ने बताया कि राज्य के सभी जिला और प्रमंडल अस्पतालों को ऑक्सीजन युक्त अस्पताल बनाने का निर्णय राज्य सरकार ने लिया है। राज्य सरकार की आयुष विभाग भी कोरोना किट के माध्यम से दवाइयां उपलब्ध कराने का कार्य कर रही हैं और साथ ही उन्होंने कहा कि हम संक्रमण को काबू कर पाने में सक्षम हो रहे हैं। राज्य में पॉजिटिव मरीजों की संख्या में कमी हुई है, यह एक सुखद अनुभव है। इस दौरान लगभग आधे मंत्री ने राज्य में लागू लॉकडाउन को सख्ती के साथ आगे भी जारी रखने की सलाह दी है।
तो झारखंड में कोरोना वायरस से 33 की और मौत हुई है। बीते 24 घंटे में नए मामले 1394 सामने आए हैं। झारखंड में एक सप्ताह और लॉकडाउन बढ़ाया जा सकता है। आपको बता दें कि मंत्री ने राज्य में लॉकडाउन को सख्ती के साथ आगे भी जारी रखने की सलाह दी है। तो लगभग आधे मंत्रियों ने ऐसा सलाह दिया है। वहीं मधुबनी के झंझारपुर विधायक नीतीश मिश्रा ने बीते दिन विधायक निधि से झंझारपुर के अनुमंडल अस्पताल को 10 और दरभंगा में विवेकानंद अस्पताल को मिले 5 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर सौंपे। विधायक ने इन अस्पतालों में कोविड मरीजों के बेहतर इलाज के लिए ऑक्सीजन की निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए इन उपकरणों की सप्लाई किए जाने की बात कही।
जो 110 वोल्ट को 220 पे कन्वर्ट करेगा, तो इसलिए वो अलग से है। और इसमें सबका तार वार सब है, इसके एक्सेसरीज। मंच को प्रति धन्यवाद व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मिथिला के प्रति सोचा और अमेरिका में रह के, इतने दूर रह के भी अपनी मिट्टी के लिए, अपनी जन्मभूमि के लिए उन सबों ने सोचा है। और दृष्टि संस्था को भी हम धन्यवाद दे रहे हैं जो आगे बढ़ के अमेरिका से भारत लाने की जितनी औपचारिकताएं थी उसको उन्होंने पूर्ण किया। और मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में आवश्यकता पड़ेगी तो ये जो कंसंट्रेटर उपलब्ध हुआ है ये लोगों के लिए एक तरह से बहुत बड़ी सहायता होगी जब उनको आवश्यकता पड़ेगी ऑक्सीजन की।
और इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अमरदेव हमारे साथ फोन लाइन पे मौजूद हैं। अमरदेव, जिस तरीके से झंझारपुर विधायक की एक अनोखी पहल देखने को मिली है, उन्होंने अनुमंडल अस्पताल को ऑक्सीजन कंसंट्रेटर सौंपे हैं।
जी, झंझारपुर विधानसभा के विधायक नीतीश मिश्रा लगातार झंझारपुर के अंदर 3 दिनों से ऑक्सीमीटर समेत ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी कल उन्होंने उपलब्ध कराया।
जी
झंझारपुर और दरभंगा के लिए भी, झंझारपुर के लिए 10 और दरभंगा के लिए 5 उपलब्ध कराया है, जिससे आम लोगों में बहुत खुशी है। खास करके जो यहाँ इलाज कराने वाले लोग हैं, इस इलाके के इलाज कराने वाले लोग हैं और साथ ही यहाँ के स्थानीय डॉक्टरों में काफी खुशी का माहौल देखा गया है। ये इनका और ये जो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर जो है ये पूर्वी अमेरिका से इनके अथक प्रयास के द्वारा मंगाया गया है।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।
जी।
वहीं भागलपुर में बीते दिन जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने अनुमंडल अस्पताल और कोविड सेंटर का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने मरीजों को मुहैया कराई जा रही सुविधाओं के साथ साथ वैक्सीनेशन केंद्र में वैक्सीन की मौजूदा स्थिति की जानकारी भी ली और साथ ही उन्होंने कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के संबंध में की जा रही तैयारियों को जल्द सुनिश्चित करने का आदेश दिया है। मौके पर जिले के सिविल सर्जन समेत कई अन्य पदाधिकारी भी मौजूद रहे। तो जिलाधिकारी ने कोविड सेंटर का निरीक्षण किया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से जिलाधिकारी कोविड सेंटर का निरीक्षण कर रहे हैं। डीएम ने वैक्सीन की मौजूदा स्थिति की पड़ताल की है। तो भागलपुर में बीते दिन जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने अनुमंडल अस्पताल और कोविड सेंटर का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने मरीजों को मुहैया कराई जा रही सुविधाओं के साथ साथ वैक्सीनेशन केंद्र में वैक्सीन की मौजूदा स्थिति की भी जानकारी ली। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से जिलाधिकारी वैक्सीनेशन केंद्र में वैक्सीन की मौजूदा स्थिति की जानकारी ले रहे हैं और साथ ही उन्होंने कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के संबंध में की जा रही तैयारियों को जल्द सुनिश्चित करने का आदेश दिया।
है उसका उद्देश्य यही है कि जो थर्ड वेव की बात चल रही है उसमें कितनी सच्चाई है, उसका क्या साइंटिफिक एविडेंस है, वो हम लोगों को नहीं पता है। लेकिन हम लोगों की तैयारी ऐसी रहनी चाहिए कि वर्तमान परिस्थिति का तो सामना कर सके और इसके साथ साथ आगे आने वाले समय में भी कोई अगर इस तरह की स्थिति परिस्थिति बनती है तो उसको भी टैकल करने के लिए हम लोगों की तैयारी रहे। और दूसरा हम लोगों का जो प्रयास है कोविड वैक्सीनेशन का, तो कोविड-19 का जो वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चल रहा है, 18 से 45 वर्ष तक के लोगों में तो काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है। जितनी वैक्सीन की डिमांड है वो हम लोग फुलफिल करा रहे हैं, लेकिन 45 प्लस से ज़्यादा लोग जो है उम्र के, वो उतनी संख्या में केंद्रों पर।
वहीं कोरोना काल में गुमशुदगी का आरोप लगने के बाद काराकाट के जेडीयू सांसद महाबली सिंह अब एक्टिव हो गए हैं। सांसद ने बीते दिन दाऊदनगर के स्वास्थ्य केंद्र समेत कई अन्य स्वास्थ्य केंद्रों का निरीक्षण भी किया। इस दौरान उन्होंने केंद्र में मुहैया कराई जा रही सुविधाओं का भी जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने मौजूदा पदाधिकारियों को वैक्सीनेशन में तेजी लाने का आदेश दिया। तो कोरोना काल में गुमशुदगी का आरोप लगने के बाद काराकाट के जेडीयू सांसद महाबली सिंह अब एक्टिव हो गए हैं। सांसद ने बीते दिन दाऊद नगर के स्वास्थ्य केंद्र समेत अन्य स्वास्थ्य केंद्रों का निरीक्षण किया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से निरीक्षण करने पहुंचे और इस दौरान उन्होंने केंद्रों में मुहैया कराई जा रही सुविधाओं का भी जायजा लिया है। तो इस दौरान उन्होंने मौजूदा पदाधिकारियों को वैक्सीनेशन में तेजी लाने का भी आदेश दिया है।
है कि चूंकि आप पर लापता होने का आरोप लगाया गया इसलिए आप आए हैं।
नहीं नहीं, वो बात नहीं। अच्छा ये बताइए उपेंद्र जी कि मतलब हम तो ये जब पार्लियामेंट चलता है तो हम तो रहते हैं दिल्ली में, नहीं तो पार्लियामेंट खत्म हुआ तो क्षेत्र में रात दिन रहते हैं। लेकिन अब लॉकडाउन में अगर लॉकडाउन का हम ही पालन नहीं करेंगे तो जनता को हम क्या सिखाएंगे, लोगों को क्या समझाएंगे कि लोग घरों में रहिए, लॉकडाउन का पालन।
वहीं राजधानी पटना के सबलपुर के स्टील प्लांट में गैस फटने के कारण 9 लोग बुरी तरह जख्मी हो गए, जिनका इलाज अपोलो वर्ण में हो रहा है। वहीं इस घटना के बारे में परिजनों का कहना है कि सरकार से अविलंब कानूनी कार्रवाई करते हुए मुआवजे की मांग की है और साथ ही बताया कि इलाज में जो खर्च होता है उसे तत्कालीन भरपाई की मांग की गई है। प्रशासन या फैक्ट्री सरकार की लापरवाही पर आंदोलन की चेतावनी भी दी गई है।
कहना चाहती है?
तो गया था ड्यूटी तो भट्टी उड़ गया था और भट्टी में जल गया था। हम गरीब लोग हैं, मेरा पति के कोई भी कुछ हो सकता है तो हम छोड़ेंगे नहीं।
क्या सरकार से क्या मांग करती है?
क्या मांग कर सकती है हम, मेरा पति का ठीक कर दीजिए बस, इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं मांग करते।
आप फैक्ट्री किनका था? विनय सिंह।
हम विनय सिंह का।
हुआ था क्या, सबलपुर में फैक्ट्री है, उसमें लोहा मेल्ट होता है, ठीक है।
हाँ।
अब वो भट्टी में कुछ रॉ मटेरियल जो काम कर रहा था वही लोग डाल दिया है, उसी में जो मेटल था वही ऊपर में फेंक दिया है।
अच्छा।
और उसमें जला हुआ है, 8-9 आदमी, इलाज चल रहा, सब ठीक है।
किनकी फैक्ट्री थी ये और क्या नाम है?
फैक्ट्री तो सबलपुर में नीलकमल स्टील का नाम में जानते हैं।
तो अब मालूम है कि फैक्ट्रियां बंद है अभी, तो कैसे काम चल रहा था?
बंद कैसे है? स्टील प्लांट बंद करने के लिए कहाँ है?
नहीं, वो चालू है।
हाँ, स्टील प्लांट के लिए सरकार का तरफ से कोई बंद नहीं है।
वहीं उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री जय प्रताप सिंह स्वास्थ्य निरीक्षण के लिए सुल्तानपुर पहुंचे। इस दौरान मंत्री ने कोरोना के तीसरे स्ट्रेन को ध्यान में रखते हुए बच्चों के लिए किए जा रहे तैयारियों का जायजा भी लिया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने तमाम अस्पताल प्रबंधन को बेड, डॉक्टर और दवाइयों की उपलब्धता सुनिश्चित करने का आदेश दिया। इस दौरान कलेक्ट्रेट सभागार में बैठक के दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने मीडिया से बातचीत भी की।
ये हमको पूरा तैयार करके जून के अंतिम तक हमको इसको पूरा तैयार कर लेना है। इसमें सब
तो उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री जयप्रताप सिंह स्वास्थ्य निरीक्षण के लिए सुल्तानपुर पहुंचे। इस दौरान मंत्री ने कोरोना के तीसरे स्ट्रेन को ध्यान में रखते हुए बच्चों के लिए किए जा रहे तैयारियों का जायजा लिया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने तमाम अस्पताल प्रबंधन को बेड, डॉक्टर और दवाइयों की उपलब्धता सुनिश्चित करने का आदेश दिया।
माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश अनुसार सभी 75 जनपदों में सभी जिला अस्पतालों पर 25 बेड का पीडियाट्रिक आईसीयू बच्चों के लिए, विशेष करके 18 साल के नीचे के बच्चों को देखते हुए उनका पीडियाट्रिक आईसीयू करने की तैयारी करने के लिए, और उसी के साथ में जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है उस पर भी हम लोग अपना 7-8 का पीडियाट्रिक आईसीयू भी तैयार रखेंगे। उससे संबंधित जितने भी संसाधन है, दवाई है, डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स की जहाँ कमी होगी पीडियाट्रिशियन का तो उनको वॉक इन इंटरव्यू से हम इनवाइट करेंगे, उनको रखेंगे। ये हमको पूरा तैयार करके जून के अंतिम तक हमको इसको पूरा तैयार कर लेना है। इसमें सभी मेडिकल कॉलेजेस पर भी 100 बेड के पीडियाट्रिक आईसीयू भी बनेगा। हर एक मेडिकल कॉलेज जहाँ जहाँ भी बन रहा है वहाँ पर 100 बेड का पीडियाट्रिक आईसीयू बनेगा। तो इस तरह करके हमने पूरा तैयारी अपना शुरू कर दिया और ये जून के 15 या जून के 30 तारीख तक।
वहीं समस्तीपुर में छात्र राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से जितवापुर में समाज के जरूरतमंद के लिए कोई भूखा ना रहे अभियान के तहत लालू की रसोई की शुरुआत की गई, जिसका शुभारंभ स्थानीय विधायक अख्तरुल इस्लाम शाहीन ने जितवापुर पावर हाउस के पास के दलित बस्ती में खीर बांटकर किया। मौके पर क्षेत्रीय विधायक ने कहा कि लॉकडाउन रहने तक रोज कई पंचायतों में गरीब, असहाय और जरूरतमंदों के लिए छात्र आरजेडी समस्तीपुर के द्वारा लालू की रसोई के तहत भोजन का पैकेट वितरित किया जाता रहेगा।
का समय है, लोगों को बहुत खाने पीने का दिक्कत हो रहा है, तो लालू जी से प्रेरणा लेकर के लालू की रसोई के नाम पर लगातार समस्तीपुर जिला में यहाँ के युवाओं के जरिए इस तरह का कार्यक्रम किया जा रहा है। जैसे हम लोग निःशुल्क दवाई वितरण का भी काम लगातार कर रहे हैं और लालू की रसोई के नाम पे खाना बना करके वितरण का काम भी पिछले एक सप्ताह से ज़्यादा समय से चल रहा है। जब तक संभव होगा हम लोग का कोशिश होगा कि गरीब गुरबा का टोला, खास कर दलित महादलित का टोला, जहाँ पर लोग बेरोजगार हो गए हैं, जिनके पास कोई काम नहीं है, खाने का दिक्कत है, तो लालू की रसोई के तहत 200-400 पैकेट बना करके प्रत्येक दिन गरीब टोला में हम लोग जा करके वितरण करने का काम करते हैं। वही इसी दिशा में।
वहीं पिछले साल ही कोरोना काल में सीएम नीतीश कुमार के द्वारा सूबे के सभी स्वास्थ्य उपकेंद्र को ठीक कर ग्रामीण स्तर पर बेहतर स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया था। बावजूद इसके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले में कई ऐसे स्वास्थ्य उपकेंद्र हैं जो जर्जर अवस्था में चल रहे हैं। कहीं मकान गिर गया है तो कहीं भूसे के ढेर के बीच स्वास्थ्य उपकेंद्र चलाया जा रहा है। बिहार शरीफ मुख्यालय से महज 5 किलोमीटर दूर कोरई पंचायत स्थित महानंदपुर का स्वास्थ्य उपकेंद्र को देखकर ही सहज अंदाजा लगाया जा सकता है कि यहाँ के लोगों को किस तरह की स्वास्थ्य सुविधा मिलता होगा। कमरा है पर वह भी जैसा तैसा, न दरवाजा है न खिड़की, इसके अलावा जिंदगी का अंबार लगा हुआ है।
उप स्वास्थ्य केंद्र करीब करीब 60-65 वर्ष से एक कोरई पंचायत के महानपुर गांव में चल रहा है। आई 1992 में ये बिल्डिंग बना है। कुछ दिन तो चला ठीक, लेकिन इसका ऐसा हालत है, जर्ज हालत है कि कूड़ादान बन गया है। स्वास्थ्य केंद्र नहीं है, कूड़ादान है ये।
अच्छा।
यहाँ तो आप देखबे कि यहाँ का स्थिति, यहाँ की स्थिति में ये है कि यहाँ अगर ग्रामीण डॉक्टर, जो छोटा मोटा डॉक्टर है, नहीं रहे तो यहाँ के लोग को बचाना भी मुश्किल है कोरोना काल।
तो एक बार कहे थे कि BDO साहब को कहे थे कि तो हॉस्पिटल ठीक नहीं है, गिर जब कब गिर जाएगा, तो इसलिए डॉक्टर भी नहीं आता है, नहीं कोई कंपाउंडर है इस स्थिति में।
अभी तो देख ही रहे हैं कि मतलब वहाँ डॉक्टर भी नहीं पहुँच रहा है 2-3 महीना से।
नहीं, अभी कोई नहीं इसमें।
और इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता शिव कुमार हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। शिव, जिस तरीके से सीएम के गृह जिले में स्वास्थ्य उपकेंद्र की जो अवस्था है वो काफी जर्जर देखी जा रही है।
जी, निश्चित तौर पर मैं आपको बता दूं कि ये नीतीश जी का गृह जिला नालंदा है और यहाँ जो हेडक्वार्टर है यहाँ से 5 किलोमीटर महज दूर है।
जी
ये आपका गांव पंचायत पड़ता है महानंदपुर, और यहाँ का जो उपकेंद्र, यहाँ पे स्वास्थ्य उपकेंद्र जो है, यहाँ का जो हालत आप देखेंगे तस्वीर ही बयां करती है कि हम किस हालात में हैं।
जी
और ये पिछले कोरोना काल में हालांकि सरकार के द्वारा सारे जगहों पे इस तरह के उपकेंद्र थे और जो भी स्वास्थ्य सुविधाएं थी उसके लिए बोला गया था कि हर हाल में दुरुस्त कर लिया जाएगा, लेकिन एक साल बीतने के बावजूद आज भी हालात वही बने हुए हैं और ना ही यहाँ पे कोई कंपाउंडर आते हैं, ना ही डॉक्टर और ना ही किसी तरह के यहाँ पे स्वास्थ्य संबंधी किन्हीं को सुविधाएं मिल पाती हैं।
जी
हालांकि इस गांव के पंचायत के आसपास में दर्जनों गांव हैं और ये पंचायत में लगभग 5000 कैपेसिटी के लोग हैं जिनका इलाज झोला छाप डॉक्टर के सहारे चल रहा है। जी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। फिलहाल बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए VIP News. नमस्कार।